कि हाई गाइस वेलकम तूलब्स किचिन आज में आपके लिए बहुत कम मसालों की अर्बी की सबजी बनाऊंगा तो अर्बीक सब्सब्स आप कई स्टायल में बना सकते हैं प्यास टमाटर से बनाते हैं करे लोग अलग-अलग तरीके से बनाते हैं तो इसके लिए मैंने आधर किलो अर्वी ली है यह चोटे अर्य आलू लिये है मैंने थोड़े से आलू भी इसमें मैट करेंगे कि युनिफॉर्म साइज के आलू लेंगे तो आपको बाइल करने में इजी होगा तो यहां पर मैंने प्रेशिर कुकर में अर्वी डाल दी है और डाल देंगे साथ ही साथ जो आलू है चोटी रखें आलू ताकि साथ ही साथ दोनों बॉल होंगे सफीशिंट पानी देंगे ताकि आर्वी और आलू पुरी तरा डूब जाया पानी में और सिर्फ एक विसल आने देंगे आज तिक वह सफीशिंट होगा और एक विसल के बाद आपके अर्वी और अलू बॉयल हो चुके हैं इसे घुईयां भी कहते हैं अर्वी को और अब हम इंको छील लेंगे इस चाकू की मदद से हम इनको छील लेंगे वैसे तो यह हाथ से भी छील जाएगा बट चाकू से थोड़ा इसी पड़ जाता है जो ल बहुत ही आसान है बॉयल होने के बाद अर्वी का छील का बहुत ही असानी से उतर जाता है बस चाकू से थोड़ा इजी और ज्यादा हो जाता है और साथी साथ मैंने आलूओं को भी छील लिया था यह तयार है और अब हम इनको काट लेंगे आपको जिस तरह का पसंद हो उ लंबा लंबा इस तरह से काट लेंगे और आलूओं को भी हम साथी साथ सिमिलर शेप्स में काट लेंगे कि जिस तरह की आपको पसंदों वैसी शेप आप रख सकते हैं और यहां पर मैंने कडाई में सरसो तेल डाल दिया है और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे दूआ उठने तक और अब इसमें हम सौफ कलोंजी मेती और अजोयन सब भी आदा चोटा चमच डाल देंगे इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आते हैं और डाल देंगे आदा चोटा चमच बारी कटाओ अध्रग भी अध्रग को कच्छी स्मेल के जाने तक हम फ्राइब करेंगे और अब हम ए चोटा चमच धन्या पाउडर इसमें डाल देंगे आप चाहें तो थोड़ा स्पाइसी करने के लिए इसमें रेट चिली पाउडर भी डाल सकते हैं बड़ जैसे कि मैंने बताए यह कम मसालियाली रेसिपी होगी इसलिए मैं रेट चिली पाउडर इसमें नहीं और अब हम जो काटके रखे हुए अर्वी के टुकड़े थे और अलू के टुकड़े थे मिला देंगे और हलके हातों से कर्शी जलाते हैं अपसाइड डाउन करते हैं अच्छी तरह से मसालिक साथ मिक्स कर लेंगी और आज को धीमा रखेंगे और कुछ देर के लिए से धक्कन लगा के पकने देंगे करीब तीन से चार मिनिट तक बिल्कुल धीमी आज पर तीन से चार मिनिट हो जाने के बाद धक्कन हटाएंगे और अब हम इसमें नमक एड़ कर देंगे इस वात के अनुसार और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से और करीब आदा चोटा चम्बच अमजूर पाउडर हम इसमें आट करेंगे और अमजूर पाउडर को अच्छी तरह से हम सबजी में मिक्स कर देंगे दी में आज पर करीब दो मिनिट पकने देंगे और ताजर करते धनिया पत्ता से इसको गानिश कर देंगे और अरबी आलू की सबसी बिल्कुल रेडी है प्लाओ प्लाओ